Hello friends, welcome to my YouTube channel Excellence Study Point. हमारे YouTube channel Excellence Study Point में आप सभी का स्वागत है। आज फिर से हम आपके लिए एक और एजुकेशनल और मोस्ट इंफॉर्मेटिव टॉपिक पर वीडियो लेकर आए हैं। आज की हमारी इस वीडियो में हम top 10 longest rivers in India के बारे में डिस्कस करेंगे कि भारत की सबसे लंबी 10 नदियां कौन सी हैं top 10 longest river Bharat में, और इनके बारे में हम सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Excellence Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल Excellence Study Point को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको हमारी वीडियो से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहे। अगर आप ऐसे ही किसी इंफॉर्मेटिव टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताएं। India is famous as the land of rivers as there are numerous rivers flowing across the country. India is the land of rivers and these mighty water bodies play a huge role in the economic development of the country. The river in India have been divided into two, namely Himalayan rivers, Peninsular rivers. Himalayan rivers are perennial while peninsular rivers are rain-fed. अब यहाँ पर भारत इसलिए फेमस है, ये लैंड ऑफ रिवर्स भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी नदियां हमारी कंट्री में पाई जाती हैं। इंडिया लैंड ऑफ रिवर्स है, यहाँ पर अलग अलग प्रकार की नदियां हैं जिनकी वजह से हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी काफी ज्यादा, ये जो वाटर बॉडीज हैं ये हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट में भी एक बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करती हैं। भारत में नदियों को दो अलग अलग पार्ट्स में बांटा गया है, जैसे कि हिमालय रिवर्स और पेनिनसुलर रिवर्स। हिमालयन रिवर्स क्या होती हैं? Rivers that originate from Himalaya, यानी कि वो नदियां जो कि हिमालय से ओरिजिनेट होती हैं उनको हिमालयन रिवर्स कहा जाता है। और वो नदियां that originate in peninsula, जो कि पेनिनसुला से ओरिजिनेट हो रही हैं, जिनका हम कह सकते हैं कि यहाँ से ये निकली हुई हैं, तो उनको कहते हैं पेनिनसुलर रिवर्स। जो हिमालयन रिवर्स रहती हैं ये पेरेनियल रहती हैं, जबकि जो पेनिनसुलर रिवर्स हैं ये रेन फेड रहती हैं। सबसे पहली नदी अगर लॉन्गेस्ट रिवर की हम बात करते हैं भारत की, तो वो है the Ganga river. Ganga river का यहाँ पे एरिया कितना कवर किया हुआ है? 2525 किलोमीटर का एरिया यहाँ गंगा ने कवर किया हुआ है। The Ganga, known as the Ganga in India, is the most sacred river when it comes to Hindu belief and it also the longest river. Enclosed with the Indian subcontinent, its origin is the Gangotri Glacier in Uttarakhand and it starts at the confluence of Bhagirathi and Alaknanda river in Devprayag, Uttarakhand. Ganga नदी की अगर हम बात करते हैं तो हमारे हिंदू रिचुअल्स यानी हिंदू मॉरल्स के हिसाब से बात करें अगर हम, तो गंगा को सबसे पवित्र नदी माना गया है, सबसे सेक्रेड रिवर है ये, और हमारे इंडिया की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर भी गंगा ही है। गंगा के ओरिजिन की बात करें तो ये गंगोत्री ग्लेशियर जो कि उत्तराखंड में है, वहां से इसका ओरिजिन माना जाता है। और अगर इसके स्टार्ट की बात करें कि शुरुआत कहाँ से हुई, तो उसकी शुरुआत होती, इसे भागीरथी भी कहा जाता है और अलकनंदा। तो ये भागीरथी और अलकनंदा की कॉन्फ्लुएंस है ये, और ये देवप्रयाग उत्तराखंड से स्टार्ट होती है। और ओरिजिन कहाँ से है इसका? गंगोत्री ग्लेशियर से। भारत की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है ये और डिस्टेंस कवर करती है 2525 किलोमीटर्स का। The Ganga is the longest river in India and also the largest river in India. Ganga ना सिर्फ लॉन्गेस्ट रिवर है भारत की, बल्कि largest river भी है। उसके बाद आती है गोदावरी। The states that are covered by this water body are, अब कौन कौन से राज्यों में गंगा पाई जाती है? तो उत्तराखंड यहीं से ओरिजिन हुआ है, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal. The last part of the Ganga ends in Bangladesh. और गंगा का जो आखिरी भाग है वो कहाँ खत्म होता है? बांग्लादेश में जाकर ये खत्म होता है, where it finally coverage is in the Bay of Bengal, जहां ये बे ऑफ बंगाल में जाके मिल जाती है। Some of the primary tributaries of Ganga are, अब यहाँ पर गंगा की कुछ ट्रिब्यूटरीज भी हैं, वो है यमुना, सोन, गोमती, घाघरा, गंडक और कोशी। ये सभी नदियां क्या है? गंगा की ट्रिब्यूटरीज हैं। सेकेंड है गोदावरी रिवर। गोदावरी रिवर का जो डिस्टेंस है वो है 1464 किलोमीटर। ये सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है हमारे भारत की। Again in terms of the total length, यहाँ पर ध्यान रखिए कि ये लेंथ की बात हो रही है, वाटर वॉल्यूम की बात बिल्कुल भी नहीं हो रही है। यहाँ पर कितना डिस्टेंस कवर किया है, कितनी लॉन्गेस्ट है, ये बात हो रही है। Within India the Godavari, Dakshin Ganga और South Ganga is the second longest river in India. इसे गोदावरी, दक्षिण गंगा, साउथ गंगा के नाम से जाना जाता है। सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है ये भारत की। और इसका ओरिजिन कहाँ से होता है? It begins from Trimbakeshwar. Trimbakeshwar Nashik in Maharashtra, यानी महाराष्ट्र के नासिक त्र्यंबकेश्वर से इसका ओरिजिन होता है। And traverses via Chhattisgarh, Telangana and Andhra Pradesh से ये गुजरती है। After which it finally meets with the Bay of Bengal, और लास्ट में जाके ये भी बे ऑफ बंगाल में ही जाती है। इसकी जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं कौन कौन सी हैं? पूर्ण और Pranhita, Indravati, Sabari river. The stream is sacred to Hindus as a few places on its bank that has been spot of the journey of a large number of years. Its total span in terms of length is 1450 kilometers.
Some of the prime cities on the bank of Godavari are Nashik, Nanded and Rajahmundry. यहाँ पर गोदावरी नदी एक हिंदुओं में पवित्र नदी मानी गई है। कई सालों से यहाँ पर कुछ ऐसे मंदिर है इस नदी के किनारे, बहुत ही सेक्रेड मंदिर हैं ये, और इनको हिंदू रिचुअल्स के द्वारा इनकी पूजा की जाती है। यहाँ पर कुछ ऐसी सिटीज भी हैं जो कि गोदावरी के तट पर स्थित हैं, जैसे कि नासिक है, नांदेड़ है, राजमुंद्री। थर्ड अगर हम रिवर की बात करें तो थर्ड है कृष्णा रिवर। कृष्णा रिवर का जो डिस्टेंस है वो है 1400 kilometres. Krishna, which is the third longest river in India in terms of length in India and the fourth longest river in India. अगर इन टर्म्स ऑफ लेंथ की बात करते हैं तो ये थर्ड लॉन्गेस्ट है, लेकिन अगर हम the fourth longest river in India within the country's border अगर हम बात करें तो वैसे कृष्णा क्या है, थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर है भारत की in terms of length and the fourth longest river in India within the country border. Country border की बात करें तो फोर्थ लॉन्गेस्ट है ये। In terms of water inflows in river basin area following the Ganga, Godavari and Brahmaputra, it serves as one of the prominent source of irrigation for the state. यानी कि उन राज्यों में जहां ये पाई जाती है, जैसे महाराष्ट्र है, कर्नाटक है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, इन सभी जगह इरिगेशन का ये एक बहुत अच्छा साधन है कृष्णा नदी। जैसे कि गंगा, ब्रह्मपुत्रा, गोदावरी, ये भी इरिगेशन के लिए काफी ज्यादा इनका इस्तेमाल किया जाता है। इसका ओरिजिनेशन कहाँ से होता है, कहाँ से ओरिजिनेट होती है कृष्णा नदी? तो ये महाबलेश्वर से ओरिजिनेट होती है। इसके बाद ये बे ऑफ बंगाल में एंटर करती है after flowing through these states. इसके बाद ये इन राज्यों से निकलती है। The main tributaries of the Krishna are, अब कृष्णा की कौन कौन सी मेन ट्रिब्यूटरीज हैं? तो है भीम, Panchganga, Doodhganga, Ghataprabha, Tungabhadra and its main cities by the banks are. और इसके तट पर बसी हुई सिटीज कौन सी है? सांगली और विजयवाड़ा, जो कि कृष्णा नदी के तट पर स्थित है। सो यहाँ पर आज हमने ऐसी तीन नदियों के बारे में पढ़ा जो कि भारत में टॉप 10 रैंकिंग में आती है, यानी कि ये भारत की top three longest river है। पहली थी गंगा, सेकंड है गोदावरी और तीसरी है कृष्णा। बाकी के 7 रिवर्स के बारे में हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel excellent study point को, और ऐसे ही बने रहें हमारे YouTube channel excellent study point के साथ। आज अगर आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा हो तो हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें।
Follow करें हमारे फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पेज को। और अगर आप ऐसे ही किसी एजुकेशनल टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।